दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Oppo Reno 7 है, 6 है, 5 है, कोई सा भी फ़ोन हो, आप किस तरह से वाईफाई QR Code को इस्तेमाल कर सकते हो। यानी कि अगर आपके पास कोई डिवाइस है और उसमें वाईफाई पहले से कनेक्टेड है तो आप उस सेम वाईफाई को अपने फ़ोन के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपके मोबाइल में वाईफाई कनेक्टेड है तो आप अपने वाईफाई को कैसे शेयर कर सकते हो किसी भी डिवाइस के साथ, किसी भी मोबाइल के साथ, या फिर हॉटस्पॉट QR Code, यानी कि बिना पासवर्ड के QR Code से आप किस तरह से वाईफाई या हॉटस्पॉट को कनेक्ट कर सकते हो, यही बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह से स्क्रॉल कर लेना है और स्क्रॉल करने के बाद वाईफाई होल्ड करके रखना है, तो आप वाईफाई की सेटिंग पे चले जाओगे। अब यहाँ पे सपोज करो कि ये मेरा वाईफाई है जो कि पहले से कनेक्टेड होता मेरे फ़ोन में और इसको शेयर करना है, तो मैं फ़िलहाल अभी कनेक्ट कर देता हूँ। तो जैसे ये वाईफाई कनेक्टेड है, अब ऑफिस का वाईफाई है, किसी भी मोबाइल में मैं कनेक्ट करना चाहता हूँ, पासवर्ड नहीं मालूम है, तो आई बटन पे जाऊँगा और QR Code को शो कर दूँगा। अब QR Code को शो करने से करने के बाद यहाँ पे आ, अब किसी भी मोबाइल को आपको यहाँ पे ओपन करना है और जिसमें आपको नेट चलाना है, अब उसमें वाईफाई QR Code scanner को ओपन कर लेना है। अब किसी किसी फ़ोन में वाईफाई की सेटिंग में मिल जाता है और किसी किसी में अलग से एप्लीकेशन होता है, जैसे कि एम आई वगैरह के फ़ोन में अलग से एप्लीकेशन होता है, या फिर आईफोन वगैरह आपने ले रखा है तो आईफोन में आपका कैमरा से ही स्कैन हो जाता है। ओके, तो आपको क्या करना है, ऐसे अपने वाईफाई QR Code को स्कैन कर लेना है किसी दूसरे डिवाइस से। जैसे ही आप जैसे कि एम आई वगैरह में स्कैन करोगे तो कुछ इस टाइप का आएगा और कनेक्ट टू डिश नेटवर्क कर लोगे तो वाईफाई आपका यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट हो गया। सिमिलरली अगर आपको किसी और फ़ोन में कनेक्ट करना है, वीवो में या फिर ओप्पो में, तो उसमें आपको वाईफाई की सेटिंग में ही ऐड नेटवर्क के सामने या फिर ऊपर की तरफ कहीं भी स्कैनर मिल जाता है और यही वो स्कैनर है जिससे मैंने स्कैन किया था। तो इस कोड को, जो भी कोड था आपका, उसको आप स्कैन कर लोगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा। अब ये तो हो गई कि आप अपने फ़ोन का वाईफाई कैसे दूसरों के फ़ोन में शेयर कर सकते हो। और सिमिलरली अगर आपको हॉटस्पॉट अपना शेयर करना है, अब वाईफाई जब शेयर करोगे तो आपका वाईफाई का डेटा शेयर होगा, लेकिन सपोज करो आप अपना हॉटस्पॉट शेयर करना चाहते हो तो इसके लिए आप अपने हॉटस्पॉट में जाओगे और हॉटस्पॉट में जा करके यहाँ पे हॉटस्पॉट में जाने के बाद पर्सनल हॉटस्पॉट ऑन करोगे तो QR Code का ऑप्शन आएगा, तो इस QR Code को शेयर शेयर कर देना। अब यहाँ से जब कनेक्ट करेगा कोई भी पर्सन, स्कैन करेगा इसको, तो आपका हॉटस्पॉट शेयर हो जाएगा, यानी कि मोबाइल का डेटा शेयर हो जाएगा। ओके, अब सवाल ये बनता है कि चलो ठीक है, आपने शेयर कर दिया QR Code और किसी डिवाइस में कनेक्ट हो गया QR Code scanner से, लेकिन सवाल ये बनता है कि आप अपने फ़ोन में कैसे चलाओगे। तो अब क्या करना है, सपोज करो कि यहाँ पे किसी दूसरे फ़ोन से मुझे नेट चलाना है तो दूसरे फ़ोन के वाईफाई पे जाओगे और वाईफाई पे जब टाइप करोगे ना तो वाईफाई के सामने या तो आई बटन आएगा कुछ ऐसा, तो उस पर टाइप कर लो, या फिर उसी पे इस तरह से वाईफाई पे टाइप कर लो, तो वहाँ पे भी QR Code शो हो जाएगा। ओके, तो उस QR Code को scan करने के लिए या किसी भी वाईफाई के QR Code को scan करने के लिए ओप्पो के फ़ोन से आपको अपने वाईफाई की सेटिंग में ही ऊपर में QR Code मिलता है। तो इसको जैसे ही आप सामने रखोगे आप देख सकते हो कि ये कनेक्ट हो गया। ओके, तो इस तरह से आप किसी और QR Code को कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप अपने QR Code को शेयर कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।